Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसे नाश्ते की रेसिपी जिसे बनाने के लिए ना तो आपको उसे भिगोना पड़ेगा, ना ही आपको उसे पीसना पड़ेगा। मात्र पाँच मिनट में ये बनने वाली रेसिपी बहुत ही ज़्यादा आसान और बहुत ही ज़्यादा healthy. तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस चटपटे से नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर ले। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगी एक कप जितनी सूजी। तो सूजी आप मोटे या महीन कोई भी दाने की इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके घर में हो। तो यहाँ पर सूजी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं, जितने लोगों के लिए आप नाश्ता बना रहे हैं उस हिसाब से आप इसमें सूजी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कप जितनी सूजी ली है और इसका एक चौथाई कप जितना हम इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा। आप चाहें तो चावल के आटे की जगह पर यहाँ पर गेहूँ के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हमने जिस कप से सूजी नापी थी उसी कप का हम डेढ़ कप इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर पानी आपको डेढ़ कप ही डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है, ताकि हमारी जो सूजी है और चावल का आटा है वो अच्छे से फूल जाए। तो देखिए यहाँ पर हमने डेढ़ कप जितना पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर आपको इसमें कोई भी चीज़ ऐड नहीं करनी है, सिर्फ दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इसे आपको बराबर से अच्छे से मिक्स कर लेना है, इसके अंदर कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी भी दिखा रही हूँ। तो देखिए इस तरह से आपको इस बैटर को रखना है। तो यहाँ पर अपनी सूजी को हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फूलने के लिए छोड़ेंगे, तब तक कि अपने हम नाश्ते के लिए दूसरी तैयारी कर लेंगे। तो फ्रेंड, अब हम एक लोहे का पैन ले लेंगे, आप चाहें तो नॉन स्टिक पैन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो यहाँ पर आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं, सरसों का या फिर नारियल का। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी महीन वाली राई। अगर आपके पास मोटी वाली राई है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़ीरा और राई को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हींग, डाइजेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है तो इसे ज़रूर डालिएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे खूब सारे करी पत्ते, इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा साउथ इंडियन। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को हम अच्छे से चटकने तक पकाएंगे। जैसे ये सारी चीज़ें अच्छे से चटकने लगेंगी तब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो यहाँ पर हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग डालिएगा। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप हरी मिर्च को कट करके ना डालें इसमें। तो देखिए यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बारीक कटी हुई प्याज और प्याज को डालकर हम इसे अच्छे से भूनेंगे। तो प्याज को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि इसका जो कलर है वो थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक से दो चम्मच के करीब चना दाल और एक छोटा चम्मच जितना हम इसमें ऐड करेंगे उड़द दाल।
दाल को हम बाद में इसलिए डालेंगे ताकि हमारी जो दाल है वो बहुत ज़्यादा अच्छे से कलर में ना आ जाए। इसे हम इस तरह से प्याज में डालकर अच्छे से भूनेंगे ताकि हमारी प्याज भी अच्छे से कुक हो जाए और हमारे दाल भी अच्छे से कैरमलाइज हो जाए। तो दाल को डालकर हम इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि दाल का कलर थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो देखिए यहाँ पर हमारी दाल अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कद्दूकस किया हुआ गाजर। गाजर से हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है और गाजर बहुत ही ज़्यादा healthy होती है। तो इसे भी डालकर हम दो से तीन मिनट अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद अपनी गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और अपनी गाजर और सारी चीज़ों को हम अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक ये स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक कि अपनी हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं।
तो फ्रेंड, चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग जार ले लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप जितनी नारियल। तो यहाँ पर हमने फ्रेश नारियल का इस्तेमाल किया है, इससे हमारी जो चटनी का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो नारियल को हमने इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर दिया है ताकि इसे पीसने में परेशानी ना हो। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से रोस्टेड चने, तकरीबन दो छोटे चम्मच जितना। तो अगर आपके पास रोस्टेड चने नहीं है तो आप इसकी जगह पर रोस्टेड पीनट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों ही चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा अदरक। तो यहाँ पर अदरक आपको इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डालनी है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो कलियाँ लहसुन की। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार कड़ी पत्ते। इससे हमारी चटनी बिल्कुल साउथ जैसी लगेगी। तो ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप डालें। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितना पानी। तो पानी आपको बहुत ही कम डालना है, जितना आपको रिक्वायरमेंट है और जितना आपको थिक चटनी चाहिए उस हिसाब से डालना है। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम फटाफट से पीस लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये चटनी बनकर रेडी हो चुकी है और आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा थिक और क्रीमी है। ये बिल्कुल भी पानी पानी नहीं है, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। तो सबसे पहले अपनी चटनी को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पर हमने इसमें थोड़े से रोस्टेड चने का इस्तेमाल किया जिससे हमारी जो चटनी है वो बिल्कुल भी पानी पानी नहीं लगेगी, ये थोड़ी सी थिक बनेगी और एकदम क्रीमी लगेगी। तो ये एक सीक्रेट है, इससे हमारी चटनी बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। साथ ही अब अपनी चटनी को हम थोड़ा सा और स्पेशल बनाने के लिए इसमें एक तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले तड़का पैन में हम थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे। तो तकरीबन एक से दो चम्मच के करीब तेल गरम करना है। जैसे ही हमारा तेल गरम हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी महीन वाली राई और साबुत जीरा। तो दोनों की क्वांटिटी सेम रहेगी। इसके बाद जैसे ही दोनों चीज़ें अच्छे से चटक जाएंगी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी से कड़ी पत्ते और इस तड़के को हम फटाफट से चटनी में ऐड कर देंगे। तो तड़का डालने के बाद अब चटनी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो अपनी चटनी को अपने हिसाब से थोड़ा सा पतला और गाढ़ा बना सकते हैं इस टाइम पे। तो यहाँ पर हमारी ये चटपटी सी चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और फटाफट से अपने नाश्ते को बनाना स्टार्ट करेंगे।
तीन से चार मिनट हो चुके हैं हमारी सूजी को अच्छे से फूलते हुए और आप देख सकते हैं कि हमारी जो सूजी है वो काफ़ी अच्छे से फूल के गाढ़ी हो चुकी है। तो इस सूजी के बैटर को आपको इसी तरह से फुलाना है, यानी कि इतना फूलने तक आपको इसे रखना है। तो देखिए यहाँ पर यह हमारा ये गाढ़ा सा मिक्सचर रेडी हो चुका है। तो अब अपनी तैयार की हुई स्टफिंग को हम इसमें ऐड करेंगे। तो जब आपकी स्टफिंग प्रॉपरली अच्छे से ठंडी हो जाए तभी आपको इसमें ऐड करना है।
और ऐड करने के बाद आपको इसके अंदर पानी ऐड करना है तकरीबन एक से डेढ़ कप जितना। तो यहाँ पर हमने पैन में ही डेढ़ कप जितना पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो क्योंकि हमारी सूजी यहाँ फूलने के बाद गाढ़ी हो चुकी है तो इसमें पानी ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए हमारे बैटर की। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पर हमने नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालना है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी रेड चिली फ्लेक्स। थोड़ा सा स्पाइसी खाते हैं तो आप डालें, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके बाद अपने नाश्ते को और भी ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना चाट मसाला पाउडर और सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह का बैटर हमारा रेडी हो चुका है। तो अब फटाफट से अपने नाश्ते को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन ले लेंगे और पैन को हम हल्का सा हीट कर लेंगे, यानी अच्छा गर्म कर लेंगे। उसके बाद अपने बैटर को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब हमारा पैन अच्छे से गर्म हो जाएगा तभी अपने नाश्ते को हम इसमें ऐड करेंगे। तो देखिए एक से डेढ़ चम्मच के करीब इस बैटर को इस तरह से गोलाई में आपको फैला देना है। जैसे हम चीला वगैरह बनाते हैं सेम उसी तरह से आपको इसे फैलाना है और इसे आपको एक साइड अच्छे से कुक होने देना है। जब तक ये एक साइड से अच्छे से कुक नहीं हो जाता तब तक कि आपको इसको बिल्कुल भी पलटना नहीं है। जब ये एक साइड से अच्छे से कुक हो जाता है तो ये खुद ब खुद पैन को छोड़ देता है। क्योंकि यहाँ पर हमने सूजी का इस्तेमाल किया है तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा healthy भी है। तो देखिए किस तरह से हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। तो इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लेंगे। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए आप नॉनस्टिक पैन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप लोहे के तवे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप लोहे के तवे का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप अपने तवे को हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा। उसके बाद हीट करके इस पैन में या फिर तवे पर अपने बैटर को डालिएगा। तो देखिए यहाँ पर दूसरा नाश्ता भी बनकर रेडी हो चुका है और देखने में कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। बहुत ही कम समय में हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है और बहुत ही कम ऑयल में। इसमें हमने बिल्कुल भी ऑयल नहीं डाला है और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा healthy nasta हमारा बनकर रेडी हुआ है। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से अपने सारे नाश्ते को हम इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेते हैं। फ्रेंड्स, बनकर तैयार हो चुका है हमारा एक कप सूजी का ये बहुत ही ज़्यादा tasty और healthy nasta और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty होता है। आप एक बार इस नाश्ते को बनाकर खाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। खाने में ये tasty होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा healthy भी है और बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। तो अगर आपको छोटी मोटी भूख लगी हो और आपके पास टाइम कम हो तो आप इस नाश्ते को बनाकर दे सकते हैं अपने बच्चों को भी और आप भी खा सकते हैं। इसे आप किसी भी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं, टमाटो या फिर नारियल, दोनों ही चटनी हमने यहाँ पर रखी है। तो ज़रूर से बनाइएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की recipe कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thanks for watching.